प्रमोद जी, आज ईको गार्डन में धरना प्रदर्शन करते हुए एक सौ छप्पन दिन आप लोगों को हो गए हैं। उमा देवी जी इस समय क्या कर रही हैं, आंदोलन कैसा चल रहा है?
भैया ऐसा है कि उत्तर प्रदेश में जब एक लाख बहत्तर हज़ार शिक्षा मित्र का संविधान निरस्त हुआ, उसके बाद से लगातार यूपी का मरता हुआ शिक्षा मित्र, हेडिंग है यूपी का मरता हुआ शिक्षा मित्र। इसमें मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि हाई पावर कमेटी का गठन हुआ हमारे अनुरोध धरना करने के बाद।
जी।
हाई पावर कमेटी के गठन करने के बाद, मीटिंग के बाद जब कोई निर्णय सकारात्मक शिक्षा मित्र के हित में नहीं आया, उसके बाद से बहन उमा जी ये तय कर ली कि लगातार यूपी में शिक्षा क्यों मर रहे हैं, जबकि उनके हित में हम लोग बैठ करके लगातार धरना कर रहे हैं और एक लाख बहत्तर परिवार के हित में हम अपना हर अस्त्र लगा देंगे, लेकिन आबरू जाने नहीं देंगे हम किसी का।
हम्म। जी। जी।
हुआ क्या, लगातार शिक्षा मरते गए। बहन जी जनपदवार जाकर के शिक्षा मित्रों को सांत्वना देने के लिए निकल पड़ी हैं कि अगर आप जिंदा हैं तो आपका सम्मान पाने का आपका पूरा अधिकार रहेगा, मर जाएंगे तो अधिकार कौन लेगा।
जी। हम्म।
इसी उद्देश्य से बहन जी ने एक और विचार विमर्श किया कि हम जनपदवार घूमने के बाद ये तय कर लेंगे, अगर सरकार दिवाली तक हमारा का, सारे काम का योजना सफल नहीं बनाती है तो हम दिवाली के बाद आज पार सरकार से लड़ने के लिए बाध्य होंगे, जिसका पूरी जिम्मेदारी सरकार होगी।
जी।
क्योंकि आप समझ सकते हैं जिस घर के परिवार की महिला बाहर निकल जाती है उस घर के मुखिया के कितना बदनामी होता है। तो आज के डेट में सरकार हमारा मुखिया है, सरकार हमारा मालिक है, सरकारी हमारा सब कुछ है, और इनके राज्य में इनके मालिक होते हुए बहन बेटियां घर से निकल रही हैं अपने हक के लिए। कहीं ना कहीं सरकार अपने अपने वादे पे बिखर रही है, खरा नहीं उतर रही है। और एक बात और मैं उन शिक्षामित्र साथियों से बता देना चाहता हूं जो घर बैठे हुए अफवाहें फैला रहे हैं कि आज आर्डर आ जाएगा, कल आर्डर आ जाएगा, ये अफवाहें फैलाना बंद कर दीजिए। आपके अफवाहों को देख करके, आपके मैसेज को देख करके तमाम शिक्षा मित्र के अंदर एक आशा बनी रहती है कि आज हमारा उद्धार होगा, आज हम सफल होंगे। बहुत सारे शिक्षा मित्र अपने इसी नौकरी पर ही आधारित हैं कि मेरा नौकरी मिलेगा तो मेरे घर की व्यवस्था सुचारू से चलेगा। बहुत सारे शिक्षा मित्र दवा बिना मर रहे हैं, वे सोच रहे हैं कि आज के डेट में मेरा सम्मान वापस हो जाएगा तो हम ये काम कर लेंगे। और जब शाम को उसको खबर मिलती है कि यह नहीं हुआ तो वो शिक्षा मित्र आत्महत्या या ब्लड प्रेशर या हार्ट अटैक का शिकार होता है और एक शिक्षा मित्र चला जाता है। तो बंधुओं, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आज के बाद झूठी अफवाहें फैलाना बंद कर दीजिए। आपके हित की बात कर रहा हूँ, आपके बीच का साथी जा रहा है, आपको शर्म आनी चाहिए ऐसे झूठी मैसेज करने के लिए।
जी।
आप जानते हो मान्यवर, ध्यान दीजिएगा, बहन जी लगातार धरना कर रही हैं, सरकार भी जान रहा है, देश भी जान रहा है, विदेश भी जान रहा है। जो भी खबर आएगी सबसे पहले बहन जी को मिलेगा कि आपके धरना का परिणाम यह है। तो जब तक बहन जी के द्वारा कोई बात आपके पास न जाए तब तक आप विश्वास न करें। मेरे साथियों, मेरे बंधुओं, आप जीवित हैं तो सब कुछ है। सोचिए, आप जिंदा हैं तो आपके रहते आपके परिवार में कितनी समस्या है, कितना झेलना पड़ता है। आप व्यवहारवादी भी हैं, आप सबके पास समाज में बैठते हैं, तो ये समस्या है। जिस दिन आप नहीं रहेंगे उस दिन आपके बच्चे की क्या स्थिति होगी, आपके बीवी क्या स्थिति होगी, आपके माता पिता क्या हाल होगा, एक भी विचार कर लीजिए।
जी जी जी।
आप किसी के अफवाह में मत जाइए, न किसी मैसेज को ध्यान से पढ़िए। आप सिर्फ एक लक्ष्य करिए, परमात्मा का ध्यान दीजिए। आज माँ जगदम्बा का दिन चल रहा है, इनका अष्टमी तिथि है, प्रणाम करिए, इन्हीं से दुआ मांगिए, इन्हीं पे भरोसा करिए और किसी मैसेज को विशेष ध्यान न दीजिए।
जी, अष्टमी है आज, जी। जी।
अगर जो आपको परमात्मा पर ध्यान है तो आपके सफलता आपके कदमों में लाग गिराएंगे। और सोचिए, जिस देवी का पूजा कर रहे हैं उसी का एक अंश उमा नाम की एक महिला आपके लिए लड़ रही है। विश्वास और आशा रखिए कि उमा देवी के नाम से आपका जीत होगा। नहीं जीत होगा तब भी उसका विकल्प है, आज पार की लड़ाई के लिए हम लोग दिवाली के बाद बाध्य हो जाएंगे, इसमें कहीं से दूर आए नहीं है।
जी, 800 से ज़्यादा शिक्षा मित्रों की अभी तक अकाल मौत हो चुकी है और उमा देवी जी आज शायद कानपुर में हैं। क्या प्रोग्राम है उनका कानपुर में?
देखिए, उमा देवी आज इटावा में स्नेहलता के नेतृत्व में गई हैं, क्योंकि स्नेहलता का आग्रह है, इटावा की स्थिति यह है, इटावा में हमारे जब से सम्मेलन रद्द हुआ है तब से वहाँ से कई शिक्षा मित्र एक्सपायर हो गए हैं।
इटावा में है, जी। जी। जी।
किन्हीं किन्हीं कारणवश हताश शिक्षा मित्रों के बीच में उमा देवी ऊर्जा देने गई हैं कि आप घबराइए मत, मैं हूँ आपके लिए। मैं ईको गार्डन में न दिन में सोती हूँ न रात में सोती हूँ, मैं कैसे कैसे जीवन काटती हूँ, तुम मुझे देख करके विश्वास रखो, मैं तुम्हारा सफलता दिलाऊंगा और तुमको जीत दिलाऊंगा, इसमें कोई आशा नहीं है। साथियों, एक बात और मैं बता देना चाहता हूँ, आज भी खबर झूठी चल रही है कि आज शाम तक आपको आर्डर मिल जाएगा।
जी।
तो साथियों, इस किसी भी खबर पे आप विशेष ध्यान न दीजिएगा, सिर्फ एक ध्यान दीजिएगा कि दिवाली दिवाली तक इंतजार करिए। अगर दिवाली तक हमारा सम्मान वापस नहीं आता है तो दिवाली के बाद हम बाध्य हो जाएँगे आर पार की लड़ाई के लिए। इसमें किसी प्रकार की गुंजाइश नहीं है और आपके लिए हम लड़ेंगे। आज़ादी की लड़ाई लड़ने वाला हर व्यक्ति, हर व्यक्ति सैनिक होता है, इसमें दूर नहीं है। आप घर पे हैं तभी मैं आपको सैनिक मान रहा हूँ। सिर्फ सकारात्मक सोच आपके पास होनी चाहिए, नकारात्मक सोच आप रखिएगा मत। अगर जीतना है तो, अगर हारना है तो आप निराश होइए, इसमें कोई बात नहीं है। लेकिन अमृतमयी उमा देवी की टीम आज अनवरत एक सौ छप्पन दिन से संघर्ष कर रही है, सिर्फ आपके हित के लिए, अपने हित के लिए, न कि कोई राजनीति।
आपका क्या नाम है?
अमरेंद्र सिंह।
जी, एक सौ छप्पन दिन हो गए हैं आप लोगों को यहाँ ईको गार्डन में तपस्या करते हुए, धरना प्रदर्शन करते हुए। उमा देवी जी आज इटावा में हैं और उसके बाद और भी उनके लगातार आगे कार्यक्रम लगे हुए हैं। पीछे धरने को आप ईको गार्डन में अनवरत रखे हुए हैं, चला रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे?
मैं कहना ये चाहूँगा कि इस धरने को हम लोग चला रहे हैं उन सभी साथियों के लिए जो लोग एक लाख बहत्तर की गिनती में आते हैं। उनके परिवार की जो जिम्मेदारियाँ हैं, जो अधूरी रह जा रही हैं, जिनका सपना टूट रहा, उनके सपनों के लिए साथ संग संग अपने भी सपने हैं, उनके लड़ने के लिए लगातार हम लोग लड़ रहे हैं और लड़ेंगे। अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए हमें जो भी अस्त्र उठाना पड़ेगा उसे उठाऊंगा और उससे लड़ूंगा। रही बात, कुछ लोगों की मानसिकता ये है, ये मानते हैं कि इतने दिनों के धरने में क्या मिला, तो उन लोगों को ये समझना चाहिए कि जो देश लोकतांत्रिक देश होता है उस देश में जनता की आवाज़ एक लोकतांत्रिक ढंग से उठाई जाती है। लोकतंत्र में हिंसा का कोई मतलब नहीं होता। हिंसा पे विश्वास करने से समाज कभी अच्छा नहीं चल सकता, कोई चीज़ सुधारी नहीं जा सकती। हम नियमों का पालन भी करें और नियमों को भी तोड़ें, ये नहीं हो सकता। हम कोशिश कर रहे हैं सरकार से, सरकार भी हमारी है, हम भी सरकार के हैं। जब तक सरकार हमें नहीं देती तब तक तो सरकार के सामने हमें रहना ही होगा। लोग कहते हैं धरने से इतने दिन लगाने में क्या हासिल हो रहा है। धरना इसलिए कि जब सवाल ही नहीं होगा तो जवाब कहाँ से आएगा। कम से कम हम सवाल तो खड़ा कर रहे हैं, सरकार के सामने वो सवाल लेके खड़े हैं, तो सरकार को एक न एक दिन जवाब तो देना पड़ेगा। हम उस जवाब के इंतजार में लड़ते रहेंगे। जब तक सरकार जवाब हमारा नहीं देती तब तक हम अपना सवाल हटाने वाले नहीं हैं। यही लोकतंत्र की सच्ची लड़ाई होती है और इस लड़ाई को हम लड़ेंगे।
जी प्रमोद जी, इटावा में आज उमा देवी जी हैं, इसके बाद उनका आगामी क्या कार्यक्रम है?
जी, इटावा के बाद उनका मैनपुरी में अट्ठारह तारीख को उनका पूनम जी के नेतृत्व में होगा।
जी।
उन्नीस तारीख को उनका हरदोई में है नवल किशोर के नेतृत्व में।
जी। जी।
और बहन जी का उद्देश्य है जनपदवार घूम के शिक्षा मित्रों के अंदर जागरूकता पैदा करना कि आप हारे नहीं हैं, आपको हराया गया है।
जी।
शिक्षा मित्र के अंदर ये घुस गया है कि हम हार गए, अब मेरा कुछ होगा नहीं, उदास हो गए।
हम्म। जी।
तो उनको ये बताने के लिए पहुँचा हैं कि आप हारे नहीं हैं, आपको हराया गया है, आप जीते हैं आज भी। इसलिए आप धैर्य रखें और धीरे धीरे, क्योंकि हमें अभी और लड़ाई करना है।
जी।